जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त Radheshyam Bhavsar. तो आपने जो ये थंबनेल देखा है ना अभी, तो Lucky के साथ में ये प्रॉब्लम है अभी चल रही है, Lucky के साथ में प्रॉब्लम चल रही है। हमसे जो भी हो रहा है वो हम कर रहे हैं। मुझे लगा कि आप लोगों को अपडेट करना चाहिए, क्योंकि Lucky से रिलेटेड हर तरह की वीडियोस मैंने यूट्यूब पे अपलोड की है। तो अभी Lucky को जो प्रॉब्लम हुई है तो उससे रिलेटेड भी आपको अपडेट कर दिया जाए, तो इसीलिए मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ दोस्तों। और आज मंडे है और फ्राइडे, मतलब आपको पता होगा मैंने वीडियोस में बताया कि मैं Lucky को फ्री छोड़ देता हूँ बाहर पंद्रह बीस मिनट सुबह में, मॉर्निंग में, और पंद्रह बीस मिनट शाम को। वो टाइम उसका टॉयलेट का होता है, सुसु करने का, पॉटी करने का वो टाइम होता है उसका। और उसके बाद में थोड़ा सा वो खेल भी लेता है, उसकी थोड़ी सी फिजिकल एक्टिविटी भी हो जाती है उसमें, और मेरे ऑब्जर्वेशन में ही रहता है दोस्तों। तो फ्राइडे के दिन मैंने उसको छोड़ा था बाहर, रात को नौ बजे से लेके दस बजे तक वो बाहर ही था, लेकिन मैं मेरे ऑब्जर्वेशन में ही था। बट वो सामने गेट है ना, सॉइल मिल है, देखिए आप, आपने देखा होगा कोई वीडियोस में, तो गेट अंदर भी चला जाता है वो, क्योंकि वो उस वहीं पे उसका बर्थ हुआ है ना, उसकी मम्मी भी वही रहती है, तो बहुत बार वहाँ पे कूद जाता है। तो अभी फ्राइडे के दिन क्या हुआ, वहाँ पे कुछ दूसरे Dog भी थे, मतलब स्ट्रीट Dog वगैरह दूसरे भी आते हैं वहाँ पे, तो वो भी थे। और उसको एक एक जख्म हुआ फ्राइडे के दिन। मुझे लगा ये तार वगैरह जो होता है ना कंपाउंड में लगे हुए, तो वो लगा होगा, या फिर मुझे ये भी लगा था कि ये किसी दूसरे स्ट्रीट Dog ने इसको बाइट किया होगा, क्योंकि अंधेरे का टाइम था और उसकी मम्मी के साथ में दूसरे भी Dog वगैरह होते हैं ना, तो अब नॉर्मली ये तो खेलते ही है हमेशा। बट इस बार क्या हुआ, उसको तार लगा होगा या कुछ लोहे की चीज़ लगी होगी वहाँ पे, या फिर किसी Dog ने उसको बाइट कर लिया होगा, ये दोनों में से एक रीज़न है। तो फ्राइडे के दिन रात को ये इंसिडेंट हुआ था। तो रात को हमने उसका जख्म वगैरह देखा तो थोड़ा सा घाव था वहाँ पे। फ्राइडे के बाद में आया सैटरडे। सैटरडे तो तो जख्म थोड़ा सा नॉर्मल था, मतलब मुझे लगा नहीं कि ये इतना ज़्यादा हो जाएगा। बट Lucky ने क्या किया, उसको वो चाटते रहा, बहुत बार उसने उसको चाटा चाटा। हमने वहाँ पे हल्दी जितनी बार, मतलब सैटरडे के दिन हमने बहुत टाइम, तीन चार टाइम उसको हल्दी लगाई थी। जैसा हमने यूट्यूब पे वीडियोस वगैरह देखी है कि बैक्टीरिया को क्लीन करता है हल्दी, तो हल्दी उसको लगाई हमने, दो चार बार हल्दी लगाई, उसने चाटा। चाटने चाटने से क्या हो गया, तो वो जख्म है ना थोड़ा सा गीली जख्म हो गई। मतलब वो पहले तो दिख रहा था कि ये तार लगा हुआ है या किसी Dog ने काटा है, तो थोड़ा सा जख्म तो दिख रहा था। बट संडे के दिन क्या हुआ, हमें मॉर्निंग से वहां पे थोड़ा सा पस, मतलब आप थोड़ा सा गीली जख्म जो होती है ना, सेप्टिक जैसी जख्म दिखने लगी। तो फिर संडे को मैंने यहाँ वहाँ कॉल किया, मेडिकल पे कॉल किया कि कोई वेटरनरी डॉक्टर हो तो हमारे पास भेज दीजिए। और जो गवर्नमेंट का जो हॉस्पिटल है ना वो तो संडे के दिन बंद होता है। तो आज मंडे के दिन मैं आज मॉर्निंग में गया वहाँ पे नौ साढ़े नौ बजे। हॉस्पिटल में एक ही डॉक्टर अवेलेबल थे, बाकी सब आ, विजिट के लिए गए थे। तो उन डॉक्टर ने मेरे मुझसे आ, मैंने फ़ोटो वगैरह लेके गया था Lucky का, तो उनको बोला कि अगर ड्रेसिंग वगैरह करवानी हो तो मैं Lucky को यहाँ पे लेके आता हूँ, ऑटो से लेके आऊँगा। तो उन्होंने कहा कि आज नहीं लाइए, कल लाइए, मतलब ट्यूसडे के दिन आप उसको लेके आइए। तो फिर उन्होंने मेगा पेन एमोक्सिसिलिन आती है, एमोक्सिसिलिन क्लोक्सासिलिन ऐसा एक एंटीबायोटिक होता है, तो वन ट्वेंटी फाइव एम जी, तो वो आठ टैबलेट उन्होंने लिख के दिए हैं। उसके बाद में एक ट्यूब आता है पेट क्योर करके ऐसा कुछ, तो वो ट्यूब भी लिख के दिया। तो Lucky मतलब मेरी जो वाइफ है ना, उन्होंने कहा कि इसमें से जो पस वगैरह जो निकल रहा है ना, वो हम कॉटन से निकालते हैं इसको। फिर हमने यूट्यूब पे भी घर वालों ने वीडियो सर्च किए, तो इस तरह से जख्म को वोन्ड्स ऐसा कुछ होता है, तो वो उन्होंने सर्च किया, तो उसको जख्म को है ना आयोडीन से वॉश करना चाहिए और उसके बाद में वो ट्यूब वगैरह लगाने चाहिए। हॉस्पिटल वालों ने भी यही कहा था कि हम ट्यूसडे के दिन आप इसको लेके आएंगे ना, तो उसकी जख्म हम साफ करेंगे पहले और फिर उसको ट्यूब वगैरह लगाएंगे और जख्म देख के हम अच्छे से और कह सकते हैं आपको। तो हमने भी यही किया, आयोडीन से जख्म को आज साफ किया है अच्छे से। उसके बाद में उसमें उसको जो जेल हमें दिया था ना वो पेट क्योर का, तो वो जेल हमने लगाया। उसके लिए डॉक्टर ने कहा कि मास्क भी लेके जाइए आप, क्योंकि वो बहुत बार चाट रहा है ना, उसकी वजह से वो जो हम जेल लगाएंगे तो उसको भी वो चाट लेगा, और मास्क लगाएंगे तो प्रॉब्लम भी नहीं होगी। आप अगर जख्म साफ वगैरह भी करते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इसी तरह से हमने अभी Lucky को ट्यूब लगाया है और मेगा पेन जो थी वो टैबलेट वो भी मैंने Lucky को दी, उसने अच्छे से ले लिया है। तो बस यही है, यहाँ तक अभी तक जो इशू हुआ है वो यहाँ तक है और बाकी कोई दिक्कत नहीं। डॉक्टर बोले हो जाता है ऐसा, पेट्स के साथ में बारिश का जो सीज़न शुरू है या फिर किसी स्ट्रीट Dog ने काटा होगा, उसको कुछ इन्फेक्शन उसके वजह से भी हो सकता है, तो कोई डरने वाली बात नहीं। आप ये प्रॉपर ट्रीटमेंट फॉलो कीजिए, अच्छे से क्योर Lucky हो जाएगा। तो जैसे ही Lucky क्योर होता है, अच्छा हो जाता है, मैं आपको वापस से अपडेट करूंगा। अभी तो फ़िलहाल हमने उसकी ड्रेसिंग कर लिया, ज़ख्म साफ कर लिया, उसको जेल वगैरह लगा दिए, टैबलेट दे दिए। बट ये ये सिचुएशन ऐसी होती है ना, मतलब हमारी अटैचमेंट ऐसे है कि हमारा हमारे बच्चे जैसा है। तो मेरी वाइफ भी रोने लगी थी जब उसका जो वहाँ से पस वगैरह निकलने लगा था ना संडे के दिन रात को, तो रोने लगी थी, जैसे कि हमारे दक्ष को जैसे कुछ हो जाता है तो हम जैसे हो जाते हैं ना, हमारी मानसिकता तो उसी तरह से हमारी हो गई थी दोस्तों। काम में भी बिल्कुल भी नहीं मन लग रहा था, बट अभी ठीक है, अभी ट्रीटमेंट शुरू हो गई है ना, तो थोड़ा सा अभी अच्छा फील कर रहा हूँ। तो मैंने सोचा कि आपके साथ में ये वीडियो शेयर कर दूँ। तो बस दोस्तों ये वीडियो यही तक थी। आप भी प्रे कीजिए Lucky के लिए कि जल्दी से वो ठीक हो जाए और अच्छे से खेलने कूदने लगे। बाकी वो भी मैं उसको छोड़ता भी था ना, तो वो गली छोड़ के कहीं पे भी नहीं जाता है, बाहर सुसु पॉटी करके आता है, घर पे घर में आ जाता है फिर बाद में। तो और मैं रेगुलर नहीं छोड़ता हूँ, जब बारिश हो ना तब मैं उसको नहीं छोड़ता हूँ बाहर, पूरा ड्राई क्लाइमेट हो, ड्राई एटमॉस्फेयर हो तो भी मैं उसको छोड़ता हूँ। तो बस दोस्तों ये वीडियो यही तक थी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कीजिए, और नए हो चैनल पे तो SUBSCRIBE कीजिए। नीचे लाल कलर का बटन है उसको क्लिक कर देना, उसके बाद में बेल आइकन आएगा उसे भी क्लिक कर देना। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने कई सारे प्रोडक्ट्स जो मैं Lucky के लिए मंगवाता हूँ ना, तो उनकी ऑनलाइन बाय लिंक मैंने दी होती है, तो आप एक बार ज़रूर चेक कीजिए और आपके काम की होगी तो बाय भी कर सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम। धन्यवाद दोस्तों।